हेलो दोस्तों तो मेरे पास यह मूर्ती है गनपती जी की तो उसके लिए अभी हम इसका कवर बनाएंगे ग्लास से तो अभी जो मूर्ती है हमारी उसके थोड़ा बड़ा साइज का मैंने यह ग्लास लिया हुआ है यह आपको कटलरी के शॉप में मिल जाएगा और एक थर्मकॉल का पीस कट कर लिया है मैंने राउंड शेप में और उसके उपर यह कलर वाला पेपर चिपका दिया है इस तरह से अब हमें इसे ग्लू लगा लेना है जो हमने राउंड कट किया हुआ है उसे सभी जगह से हम ग्लू लगाएंगे अच्छे से लगाना है यह देखें इस तरीके से और इसके अंदर हमें इसे चिपका देना है जो एक्स्ट्रा ग्लू बाहर निकल चुका है उसे में साफ कर लूँगी किसी भी कपड़े से आप इसे पोच लीजिएगा यह देखिए इस तरीके से अब हम इसे उलता कर देंगे और इस बेस को अच्छे से डबाके अच्छे से चिपका लेंगे इस तरीके से और सुखने देंगे इसे मैंने और एक कलर पेपर लिया हुआ है जो ग्लास के लेंद का है और उसे में ग्लू लगा के अंदर की साइट चिपखा दूँगी इस तरीके से यह देखिए इसे हमें इसी तरह से अच्छे से फिक्स कर लेना है यह मेरे पास एक पुरानी सीडी थी तो उसे भी हम एक कलर पेपर लगा लेंगे दोनों साइट से एक साइट से मैंने लगा लिया है और अब यह दूसरी साइट से मैं इसे लगा दूँगी इस तरह से और जो एक्स्ट्रा पेपर है, उसे हम कट कर लेंगे, साइड से और सेंटर से भी, यह देखिए, हमारी सीड़ी भी बनकर रेडी है, अब यहाँ पर नीचे की साइड में ग्लू लगा रही हूँ, यह देखिए, अच्छे से इसे फेला देना है ग्लू को, और मेरे पास यह लेस है, उसे में यहाँ पे चिपका दूँगी, और यह देखिए, हमारा गनपती का जो कवर है, ग्लास का हमने बना के रेडी कर लिया है, और उपर से हमने लाइट भी लगा दिये, तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है, तो प्लीज लाइक, शे कीजिए, बेल आइकोन को भी प्रेस कीजिए, थैंक यू फो वाचिंग,